इस धरती को भी मैं कोटि से प्रणाम करता हूँ। और ये महायज्ञ का आयोजन किया हुआ क्रम क्रम से एक एक विषयों को हम लोग सुनते आ रहे हैं। तो हम लोग आज मोक्ष के विषय में सुन रहे थे और मोक्ष कहते हैं छुटकारा को। छुटकारा किसे चाहिए जो बंधन में है? कौन है बंधन में? हम लोग बंधन में पड़े हुए हैं। गुरुदेव कहते आओ वीरो मर्द बनो, अब जेल तुम्हें तजना होगा, मन निग्रह के समर क्षेत्र में सन्मुख डटना होगा। इस जेल में पड़े हुए, कैद में पड़े हुए, इसलिए कैसे छूटेंगे? किसकी भक्ति करके? ये ज्ञान होना चाहिए। भक्ति किसकी करें, कैसे करें और क्यों करें? यदि पूछा जाए भक्ति क्यों करें, क्या कहेंगे? आवागमन के चक्र से छूटने के लिए। आवागमन के चक्र से कैसे छूटेंगे? परमात्मा की भक्ति करके। इसलिए मोक्ष की सामग्री क्या है? तो भक्ति है। मोक्ष का सामग्रियां भक्ति विधीयते, और मोक्ष की सामग्री है भक्ति। भक्ति तो सब कोई करते हैं, लेकिन भरमना ना टरे, परमात्मा की भक्ति कीजिए। तो सुने संत मत के द्वारा ज्ञान योग युक्त Ishwar Bhakti का प्रचार होता है। ज्ञान कहते जानने को, जानने योग क्या है? वो परमात्मा है। तो उसका ज्ञान सत्संग के माध्यम से होता है। जान के परमात्मा सर्वत्र है, सब में व्यापक, सबसे परे परमात्मा जो करते वही होता है। जान के दूध में घी है, क्या इससे पूरी छान सकते हैं, ठाई बना सकते हैं? नहीं, अलग करना होगा। जिमी दूध के मथन से घी निकसत है जतन से, तिमी ध्यान के लगन से पर ब्रह्मलो निहारा। इसके लिए युक्ति को जानना होगा। युक्ति जान के दूध से घी को अलग कर सकते हैं। ऐसे परमात्मा को भक्ति करनी चाहिए। और भक्ति में मानस जप, मानस ध्यान, बिंदु ध्यान और नाद ध्यान, चार साधनों की आवश्यकता है। और संतमत के द्वारा ज्ञान होता है। क्या ज्ञान होता है? सबका ईश्वर एक है, सबका मालिक एक है, वहां तक जाने का रास्ता एक है, दो नहीं है। क्या मुसलमान हो, ईसाई हो या वैदिक धर्मावलंबी हो, मुसलमान लोग उसको अल्लाह कहते हैं, ईसाई लोग गॉड कहते हैं, उसी को वैदिक सनातन धर्मी लोग ईश्वर परमात्मा कहते हैं। वह भाषांतर है, शब्दांतर है, लेकिन तत्वांतर नहीं है। यही चार साधन ही मात प्राप्त करने, मोक्ष प्राप्त करने का है। उसे मुसलमान लोग भी कहते जिकर, फिकर, सुल्तान उजकार सगले नसीरा, उसी को मानस जप, महाध्यान, बिंदु ध्यान, नाद ध्यान करते। तो सबकी मूल में आया ध्यान। और ध्यान कहते किसको है? शून्यगत मन हो जाए। All attention without any tension is called meditation. और मुसलमान लोग इसको क्या कहते हैं? मराकबा। और ईसाई लोग क्या कहते हैं? मेडिटेशन। उसको वैदिक सनातन धर्मी लोग क्या कहते हैं? ध्यान। और ये पूर्ववक्ताओं के द्वारा सुन चुके, ध्यान योग का आठवां सातवां अंग है। जब आप छठे में पूर्ण होंगे तब तो अब सातवें सीढ़ी पर जाएंगे। और कहा गया शून्यगत मन को ध्यान, ध्यान शून्यगतम मन, शून्यगत मन को ध्यान कहते हैं। ध्यान निर्विषय मन, निर्विषय युक्त मन को ध्यान कहते हैं। तो ध्यान योग का सातवां अंग सुन रहे थे। पहला अंग क्या है? यम। यम के अंदर अहिंसा, सत्य, स्तेय, ब्रह्मचर्य और परिग्रह। देखिए ध्यान मामूली आंख बंद कर ले ध्यान हो गया सो बात नहीं। जब तक ध्यान नहीं होगा तो मोक्ष मिलेगा ही नहीं। भगवान कृष्ण ने कहा अर्जुन से, अर्जुन तुम मुझको प्राप्त कर लो। भूतों के पूजने वाले भूतों के पास, पितरों के पूजने वाले पितरों के पास जाते हैं, लेकिन सबका आवागमन होता है। जो मुझको प्रा-, उसी को प्राप्त होता है, जो मुझको प्राप्त कर लेता है उसका आवागमन नहीं होता अर्जुन। और मेरा जो लोक है अर्जुन, न तद भासयते सूर्यो न शशांको न पावक जद गत्वा निवर्तन्ते तद धाम परमं मम। मेरा जो लोक है अर्जुन, वहां सूर्य चंद्रमा तारे ग्रह नक्षत्र सबसे निवाह न्यारा लोक है। उसी को संत Kabir ने कहा, सखिया वाघर सबसे न्यारा जहां पूरन पुरुष हमारा। और अंत में कहा, जहां पुरुष तावा कछु नाही, कहे Kabir हम जाना, हमारी सैन लखे जो कोई पावे पद निर्वाणा। और हमारे गुरुदेव कहते हैं, समझा में ही लखा नमूना, बात है सत हित की, ये कपोल कल्पित बातें नहीं है, सत हित की बात। तो अर्जुन से कहा ध्यान करो। जब अर्जुन ध्यान करने लगा तो हार गया अर्जुन, ध्यान से उठ गया और कहा भगवान कोई हवा को पोटली में बांधना चाहे वह बांध नहीं सकता है। यह मन बड़ा प्रमथन हठीला स्वभाव वाला है। भगवान इसका समर्थन करते हैं। और संसंग महाबाहो मनो दुर्निग्रहम चलम अभ्यास न तो कौन ते वैराग्य जो गृह्यते। अर्जुन मन बस में होगा, तुम बात सही कहते हो, यह हठीला प्रमथ स्वभाव वाला मन है, ये बस में होगा कैसे? अभ्यास न तो कौन ते या वैराग्य च गृह्यते। अभ्यास और वैराग्य से मन बस में होगा। अभ्यास ये ध्यान जो करते, ध्यान अभ्यास करते हैं, अभी ध्यान नहीं होता है, अभ्यास में निपुण हो जाएंगे तो ध्यान होने लगेगा, वैराग्य होगा और वैराग्य से ध्यान होता है। जब कोई भर पे झगड़ा कर ले तब ध्यान में बैठे, क्या ध्यान होगा? कभी ध्यान नहीं होगा। तो भगवान ने कहा अर्जुन ध्यान होगा।
कैसे? अभ्यास और वैराग्य से वैराग्य चाहिए। वैराग्य कहाँ होता है? सत्संग में होता है वैराग्य। इसलिए पहला अंग जो यम है, इसके अंदर अहिंसा सत्य स्थिर ब्रह्मचर्य। अहिंसा किसी जीव की हत्या नहीं करें, मनसा वाचा कर्मणा से अपकार नहीं सोचें, सत्य पर चलें, सत्य बोलें, चोरी नहीं करें, ब्रह्मचर्य का पालन करें और अपरि संग्रह के फेर में नहीं रहें। संग्रह के फेर में कितना हो जाए, कितना हो जाए, ध्यान छूटे, स्तुति छूटे, तो उससे क्या ध्यान होगा, क्या वैराग होगा? नहीं हो सकता है। इसी तरह से एक एक अंग के व्याख्या में बहुत समय लगेगा। तो संत महात्मा सबका भला कल्याण चाहते हैं, इसको सुने समझें, चलने का प्रयास करेंगे तो यह जीवन और इसके बाद का भी जीवन मंगलमय होगा। इन्हीं दो शब्दों के साथ आप लोगों की सेवा रही। श्री सदगुरु।
श्री सदगुरु महाराज की जय। सज्जनों, अभी महासभा की ओर से श्री राजेंद्र मेहता जी का एक संदेश आया है कि फोन पर लोग बताते हैं, टेलीविजन पर जो आपको देख रहे हैं मंच पर, कि, अ, जब प्रवचन चल रहा है और मंच पर मूवमेंट बाबा लोगों का होता है या बाबू लोगों का होता है तो डिस्टरबेंस आता है। तो महासभा की यह आप लोगों का के महासभा की ओर से मैं निवेदन करता हूं, व्यवस्था की ओर से निवेदन करता हूं कि आप लोग, मुझे भी कल रात में बताया गया कि दो तीन लोग मंच पर सो रहे थे, अब सुन रहे होंगे लोग क्या कहेंगे। तो आप लोगों से निवेदन है कि सजग बैठे। आप एक तो सीसीटीवी कैमरे की निगरानी में है ही, साथ ही साथ चैनल के कारण पूरी दुनिया की निगरानी में है, तो आप सावधान रहें। साढ़े दस बजे तक मैं निवेदन करूंगा कि आप लोग स्थिर रहेंगे। हम लोग योग की महिमा सुन रहे हैं, ज्ञान की महिमा सुन रहे हैं। परमहंस योगानंद जी महाराज ने कहा कि व्हाट इज योगा? वो कहते हैं yoga is a process of concentration. Yoga चित्तवृत्ति को रोकने का एक माध्यम है, एक साधन है, एक पद्धति है। किस लिए? तो कहते हैं कि हम जो शरीर संसार में फंस गए हैं इससे छूटने के लिए, इसलिए कि journey from body to soul, शरीर के दैहिक दैविक तापों से मुक्त होकर आत्म सुख पाने के लिए। दूसरी बात कहते हैं कि फ्रॉम वर्ल्ड टू गॉड, पर संसार से परमात्मा की ओर यात्रा करने का नाम योग है। और तीसरी बात उन्होंने कहा, फ्रॉम बॉन्डेज टू साल्वेशन, बंधनों से मुक्ति के लिए मुक्ति की ओर की यात्रा का नाम योग है, जिसे भगवान कृष्ण ने कहा तम विद्यात दुख संयोग योग संगीतम, वह विद्या जो हमें समस्त संसार के दुखों से, जन्म मरण से मुक्त करती है, उसको योग कहते हैं। तो पतंजलि महर्षि कहते हैं योग चित्त वृत्ति निरोध, संसार में फैला हुआ चित्त जो विषयों को ग्रहण कर इंद्रियों के माध्यम से दुखी होता है, उससे मुक्ति पाने का उपाय योग है। तो आइए संतमत में जो ज्ञान है ऋषि महर्षि का, वेद पुराण का, आपने सुना है कि पिंड पातेन या मुक्तिर्सा मुक्तिर्न तु मन्यते, देहे ब्रह्मत्व मायाते जलानाम संध्वम तथा अन्यंताम यदा याति तदा मुक्तः स उच्यते। मरने के बाद जिन मुक्तियों की चर्चा है उसमें स्वर्गादि ऊंचे से ऊंचे लोक भोगने के बाद पुनर्जन्म होता है, लेकिन जो जीवन काल में ही गुरु की युक्ति से योग साधन करके माया के सारे आवरण से छूट करके और नदी और सागर की संगम की तरह नमक जिस तरह सागर में घुलकर एक मेक हो जाती है, उसी तरह जब सारे मायिक आवरणों से मुक्त होकर चेतन आत्मा परमात्मा में एक मेक होती है समाधि में, वही असली मुक्ति है और वो मुक्ति जीते जी प्राप्त की जाती है। इस दुर्लभ ज्ञान को, जिस ज्ञान ने भारत को धर्म गुरु के पद पर प्रतिष्ठित किया है, वो ज्ञान अब आप सुनेंगे। Maharshi Mehi आश्रम kuppaghat Bhagalpur के विद्वान युवा सन्यासी स्वामी श्री परमानंद जी महाराज।
अनंत संसार समुद्र तार नौकायिताभ्यां गुरुभक्तिदाभ्यां वैराग्य साम्राज्य जिद पूजिनाभ्यां नमो नमः श्री गुरुपादुकाभ्यां।
नमो नमः श्री गुरुपादुकाभ्याम। संसार वृक्षमारूढ़ा पतन्ति नरकार्णवे। यस्तानुद्धरति सर्वान् तस्मै श्री गुरवे नमः। तस्मै श्री गुरवे नमः। बोलिए प्रेम से श्री सद्गुरु महाराज की जय। अपने निवास में विराजमान महामहिमावान यतीन्द्र कुल तिलक संत मत के वर्तमान आचार्य महर्षि हरिनंदन परमहंस जी महाराज के युगल श्री चरणों में कोटि प्रणाम। मंचस्थ महामहिमा मंडित मुदमंगलमय साधु समाज के श्री चरणों में प्रणाम। परम आदरणीय सत्संग प्रेमी महानुभावों तथा आदरणीय माताओं एवं भक्तिमती बहनों, Santmat Satsang की नियमानुकूल कुछ देर पहले स्तुति प्रार्थना के बाद आप सभी लोगों ने सदग्रंथों से पाठ श्रवण किए। पाठ के क्रम में सबसे पहले वेद दर्शन योग से भगवान वेद की वाणी सुने, फिर सत्संग योग से उपनिषद की वाणी और संत वाणियों को सुने।
वेदवाणी में आया था, वेद भगवान संसार के लोगों को कह रहे थे, जीव मात्र को अखंड सुख चाहिए। अखंड सुख का मतलब होता है जो सुख कभी खंडित न हो। लेकिन महापुरुषों ने कहा, जब तक जीव बंधन के अंदर रहेगा तब तक जीव को अखंड सुख मिलने वाला नहीं है। आप कहेंगे जीव किस बंधन से बंधे हैं? अभी आप लोगों ने पूर्व वक्ताओं से बहुत प्रकार के बंधनों के संबंध में सुन रहे थे, लेकिन जिस वेदवाणी का यहाँ पर पाठ हुआ था, वेद भगवान कह रहे थे जीव तीन प्रकार के कर्म के बंधन से बंधे हैं। उदुत्तमं वरुण पास्मस्मदवाधमं विमध्यमं श्रथाय अथावयमादित्य। वेद भगवान कह रहे थे जीव तीन प्रकार के बंधनों से बंधा है। सात्विक कर्म के बंधन से बंधा है, राजस कर्म के बंधन से बंधा है और तामस कर्म के बंधन से बंधा है। जब तक इन तीन प्रकार के बंधनों से जीव बंधा रहेगा तब तक जीव को अखंड सुख मिलने वाला नहीं है। यही बात संत पलटू साहब भी कहते हैं। संत पलटू साहब की वाणी में है, कर्म बंधा संसार बंधावे आपसे, जमपुर बांधा जय कर्म की फांस से। जीव जैसे कर्म के बंधन से बंधता है वैसे संसार के बंधन से बंध जाता है। ये तो संत पलटू साहब की वाणी रही।
भगवान श्री राम से हनुमान जी ने पूछा था, जीव को अखंड सुख, शाश्वत सुख कैसे मिलेगा? इस पर भगवान श्री राम ने हनुमान जी को कहा था, हनुमान, जब तक जीव वासना के बंधन से बंधा रहेगा तब तक जीव को अखंड सुख मिलने वाला नहीं है। बद्धो ही वासना बद्धो, ये भगवान श्री राम का वचन है। जीव वासना के बंधन से बंधा है। जैसे जीव वासना के बंधन से छूटेगा वैसे जीव को अखंड सुख मिलेगा। सज्जनों, वासना भी दो तरह की होती है। एक संसारिक वासना, भोगेच्छा, जिसको आप अपवित्र वासना कह सकते हैं, जिसके चलते या जिस बंधन में बंधे रहने के कारण जीव अनेक प्रकार के दुखों को भोगता, आवागमन के चक्र में पड़ा रहता है। दूसरी सात्विक वासना, भगवत भक्ति की वासना। अगर मनुष्य के अंदर में ये आ जाए तो इस वासना से उनको मुक्ति मिलेगी। तो भगवान श्री राम जो बोले वासना के बंधन से जीव बंधा है, इस सात्विक वासना के लिए नहीं बोले, भगवत भक्ति करने वाली वासना के लिए नहीं बोले। जो संसारिक वासना है, भोगेच्छा है, संसार के भोगों को भोगने की इच्छा है, ये वासना अगर किसी के अंदर में है तो उनके लिए वो वासना बंधन है। और इस वासना के रहते जीव को अखंड सुख नहीं मिल सकता है, शाश्वत सुख नहीं मिल सकता। महोपनिषद के ऋषि भी यही बात बोले, भोगेच्छा मात्र को बंधस तत्यागो मोक्ष उच्यते। भोग की इच्छा रखना ही बंधन है और इसका त्याग ही मोक्ष है। सज्जनों, धर्म ग्रंथों में इसी तरह से बहुत प्रकार के बंधनों का वर्णन है। गुरु महाराज जी सभी बंधनों को समेट करके बोले, जीव माया के बंधन से बंधा है। इसी बंधन के अंदर सभी बंधन आ जाते हैं। इसका पाठ जो संत मत के सत्संगी हैं रोज करते हैं। अभी भी यहां पर इसका पाठ हुआ, स्तुति प्रार्थना के क्रम में इसका पाठ करते हैं। गुरु महाराज जी कहते हैं, मायाबद्ध जीव आवागमन के चक्र में पड़ा रहता है। इस प्रकार रहना जीव के सभी दुखों का कारण है। इससे छुटकारा पाने के लिए सर्वेश्वर की भक्ति करनी चाहिए। गुरु महाराज जी कहते हैं, जीव माया के बंधन से बंधा है। और सज्जनों, माया किसे कहते हैं? भगवान श्री राम से लक्ष्मण जी ने पूछा था, माया किसे कहते हैं, माया क्या है? भगवान श्री राम ने लक्ष्मण जी को उत्तर दिया था, कहा था, गो गोचर जहां लगी मन जाई, असो सब माया जानो भाई। ये माया है। जहां तक की वस्तु को, जहां तक के दृश्य को हम आप देख सुन सकते हैं, हम आपकी इंद्रियां ग्रहण कर सकती है, वे सबके सब माया है। और लगभग आप सभी लोग जानते हैं माया का अर्थ क्या होता है। माया का अर्थ होता है जो दिखे वास्तव में हो नहीं, मां मतलब नहीं, या मतलब जो, जो नहीं है वही माया है। लेकिन जीव के लिए बड़ा जबरदस्त बंधन है। गुरु महाराज जी कहते हैं, इस बंधन से जीव बंधा रहता है, माया के बंधन से जीव बंधा रहता है। और जब तक माया के बंधन से जीव बंधा रहेगा तब तक जीव आवागमन के चक्र में पड़ा रहेगा। सज्जनों, गुरु महाराज ने कहा, जीव जब तक किसी शरीर में रहता है उनको तो अनेक प्रकार का दुख होता ही है, लेकिन उन सभी दुखों में सबसे बढ़ चढ़ करके दुख क्या है? गुरु महाराज जी कहते हैं, आवागमन सम दुख दूजा है नहीं जग में कोई, इसके निवारण के लिए प्रभु भक्ति करनी चाहिए। गुरु महाराज जी कहते हैं, सभी प्रकार के दुखों में से बढ़ चढ़ करके दुख है आवागमन का दुख। आवागमन मतलब जन्मना और मरना, संसार में आना और जाना, ये आवागमन है। संसार में आना जाना ये सबसे बड़ा दुख है। जन्म लेते समय जीव को भारी कष्ट होता है, फिर मरने के समय में जीव को भारी कष्ट होता है। इसका निवारण हो जाए, ये समाप्त हो जाए और सभी प्रकार के दुख समाप्त हो जाए, इसके लिए परमात्मा की भक्ति करनी चाहिए। गुरु महाराज जी कहते हैं, सज्जनों, अब आप कहेंगे भक्ति किसके द्वारा करें? तो गुरु महाराज जी ने इसका बड़ा अच्छा खुलासा किया। गुरु महाराज जी कहते हैं, मानस जप, मानस ध्यान, दृष्टि साधन और सुरत शब्द योग के द्वारा सर्वेश्वर की भक्ति करनी चाहिए। यही चार साधनों के द्वारा परमात्मा की भक्ति करनी है। जब इन चार साधनों के द्वारा हम परमात्मा की भक्ति करेंगे तब सभी प्रकार के बंधनों से छूट जाएंगे। संसार के बंधनों से छूट जाएंगे, शरीर के बंधन से छूट जाएंगे, कोई भी बंधन जीव के ऊपर नहीं रहेगा जब इन चार साधनों के द्वारा परमात्मा की भक्ति करेंगे। कारण क्या है? इन्हीं चार साधनों के द्वारा जीव सभी बंधनों से छूट करके परम प्रभु परमात्मा को प्राप्त कर लेते, या परम प्रभु परमात्मा को प्राप्त कर लेने पर जीव सभी प्रकार के बंधनों से मुक्त हो जाते हैं। सज्जनों, एक बात मैं आप लोगों को कह देता अंतिम में, जो जीव केवल शरीर के बंधन से छूट जाता है, संसार के सभी बंधनों से छूट जाता है। संसार के सभी बंधनों से छूट जाता है। गुरु महाराज जी ने कहा, जितने तत्वों से शरीर बना है उतने तत्वों से संसार बना है। जो साधक अपने जीवन काल में सच्चे सदगुरु के सानिध्य में जाकर सद्युक्ति प्राप्त कर सत्साधना करके अपने आप को शरीर के बंधन से छुड़ा लिया, तो मानो संसार के सभी प्रकार के बंधनों से छुड़ा लिया। बस एक बात कहता हूं गुरु महाराज जी की वाणी के आधार पर, जब तक हम आप, हम आप कहने का मतलब जीव अंधकार मंडल में है तो पांचों शरीर के बंधन से बंधे हैं, और जैसे अंधकार से निकल करके प्रकाश में जाएंगे वैसे हम आपका स्थूल शरीर छूट जाएगा। जैसे हम आप प्रकाश मंडल को पार करेंगे, सहज दल कमल से लेकर के त्रिकुटी महल तक सूक्ष्म शरीर है, सूक्ष्म शरीर का दर्शन होने लग जाएगा। जैसे त्रिकुटी महल को पार करेंगे सूक्ष्म शरीर छूट जाएगा। उसके ऊपर शून्य महाशून्य ये शब्द मंडल है, यहाँ पर कारण शरीर है। जैसे शून्य महाशून्य को पार करेंगे कारण शरीर छूट जाएगा। उसके ऊपर भमर गुफा है, वो महाकारण शरीर है। और जैसे महाकारण शरीर को पार किए, केवल शरीर को प्राप्त कर गए, केवल मंडल में चले गए, वैसे जड़ के चार शरीर छूट गए। ये जीवन काल में होगा, मरने के बाद नहीं होगा। इसलिए संत Kabir साहब ने कहा था, साधो भाई जीवत ही करो आशा, जीवत समझे जीवत बूझे जीवत मुक्ति निवासा, जियत कर्म की फांस न काटी मुए मुक्ति की आशा। जैसे केवल मंडल को पार कर गए तो आपका चेतन शरीर भी छूट जाएगा। आप परमात्मा का दर्शन कर लिए, परमात्मा में मिल गए। हम प्रभु प्रभु हम एक ही होई, द्वंद्व द्वैत रहे नहीं कोई। आप शरीर के सभी बंधनों से पार हो गए, सभी बंधनों से छूट गए, जड़ चेतन के बंधनों से छूट गए, प्रभु को प्राप्त कर लिए। अब आपको अखंड सुख मिल जाएगा, परमात्मीय सुख मिल जाएगा। इतना ही आप लोगों की सेवा में कहा। बोलिए प्रेम से।
सदगुरु महाराज की जय। संतमत का यह सार आध्यात्मिक ज्ञान आप लोग स्वामी परमानंद जी महाराज से सुन रहे थे। सज्जनों, हम लोग अभी सुन रहे थे कि जितने तत्वों से शरीर बना है उतने तत्वों से संसार बना है, और जितने तल संसार के हैं उतने तल शरीर के हैं। या ब्रह्मांडे सपिंडे, जो ब्रह्मांड में है वह पिंड में है, ब्रह्मांड लक्षणे सर्वदेह मध्यम व्यवस्थितम। तो जब अंतर साधन करके जब शरीर के आप सारे तलों को पार कर जाएंगे तो आप स्वाभाविक रूप से संसार के सारे तल को पार कर जाएंगे, अब परमात्मा से मिलकर हमेशा के लिए मुक्त हो जाएंगे। आइए मैं अब सीधा आमंत्रित करता हूं परमाराध्य सदगुरु महाराज के पैतृक गृह स्थित आश्रम सिकलीगढ़ धरहरा के व्यवस्थापक, कर्मठ व्यवस्थापक स्वामी श्री देवनारायण बाबा को।
अज्ञानतिमिरान्धस्य।